कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था, आप सुनेंगे तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े-बड़े पत्थर उठाकर समुदर भी डाग गई थी राम सेतु का निर्मान कर सीता मैया को वापिस जो लाना था प्रभू शिरी राम किनारे पर खड़े सब कुछ देख रहे थी तब ही उनकी नजर पड़ी एक गिलैरी पर गिलैरी जो थी, वो पानी में जाती, फिर किनारे पर आती, रेत में लोट जाती थी फिर राम सेतू के पत्रों की और फिर भागती, फिर से पानी में जाती, फिर रेत में, फिर पत्रों के राम जी को अश्चरे हुआ कि ये हो क्या रहा है, वो गिलेरी के पास गए, पुछा तुम गिलेरी कर क्या रही है गिलेरी ने जवाब दिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती हूँ उस पर रेत लपेट दिया और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं उसको भरती राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही है आज बारी हमारी आयोध्या में हमारे शरीराम के भव्य मंदिर का निर्मान शुरू हो चुका है हम मैंसे कुछ वानर बने कुछ गिलेरिया बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार जोगदान दे कर एतिहासिक भव्य राम मंदिर बनाने में साज़ेदार बने मैं खुद करता हूँ शुरूबात मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुड़ेंगे ताकि आने वाली पीडियों को इस भव्य मंदिर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे जैश्रीर